देखिए गुजरात में इस वार कॉंग्रेस की सरकार बनने की पूरी संभावना है क्योंकि लोग महंगाई से और जो तमाम बेरोजगारी फैली है इससे त्रस्त है क्योंकि लगातार जिस प्रदेश के व्यक्ति जहां मुख्मंत्री रहने के बाद प्रधान मंत्री हो और कहीना कहीं महंगाई और बेरोजगारी की वदौलत हाटी है गुजरात में कॉंग्रेस पार्टी की सरकार बनेगी रावल गांदी जी की मैनत बिलकुल काम याब होगी और वो काम कर रहे हैं और वो जमीनी इस तरह का काम कर रहे हैं जोडो यात्रास का बहुत बड़ा असर कॉंग्रेस का गुजरात में देखनों को मिलेगा और गुजरात में कॉंग्रेस की सरकार बनेगी यानि की साढ़ी चार सो चार सॉ रॉपय का सीरेंडर आज 1100 रे में मिलारे गरी बेक्टी विए तो आठ साल में महंगाई की वी इस भार फिर भी बी बिजय भी अपनी बाजी मारेगी लेकिन टक्र कॉंग्रेस की वे और आमाद्मी पार्टी की भी है लेकिन सरकार तो BJP की आगी इस बार आकड़ तो यह लग रहा कि आमाद्मी पार्टी की आएगी आमाद्मी पार्टी ने बहुत अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं वहाँ पर और लोगों को समझा रहे हैं अभी तुमने पीछे देखोगा वह वह अपना रहे हैं अपनी स्कूल में अस्पताल tasty काम किया वह जो टूकेसं कोई बना रहा है मोड बना रहे हैं एजुकेशन देली के अंदर बहुत अच्छा है अला तो इस तरह के दिखाई दे रहे हैं कि तिरकोण यह मुकाबला होगा क्योंकि आम आदमी पार्टी बहुत बहुत तरीके से वहां पर परफार्मेंस दे रहे हैं संगिठन पर बहुत ध्यान है लेकिन ए अच्छ तक मोटर नहीं चुर रही है अगर चरपाई डालेंगे तो उल्टी मिलेगी सरकार तो इस टेम है समझो बीजेपी की बनेगी मगर यह है टक करते तो आम बाली भी है जो आम मगर उन्जे अभी जानता नहीं है कोई शही तरीके से इसलिए बीजेपी की सरकार बन सक गुजरात में चुनाव होने जा रहे हैं तो मैं कहती हूं कि वहाँ निसंकोज निसंदे भाजपा की सरकार बनेगी और पूर्ण महुमस से बनेगी कोई रोक नहीं सकता उसमें निसंदे कॉंग्रेस की सरकार बनेगी कॉंग्रेस ने सब्तर साल में जो कर दिखाया वो किसी सरकार में नहीं कर दिखाया कॉंग्रेस लेके सुई से हवाई ज्याज तक देश को तरक्की की तरफ ले गई किसान मजदूर जनता के लिए कॉंग्रेस ने महुत कुछ किया गले लगाया, आरक्छन दिया और जनता के लिए कॉंग्रेस ने पढ़ाई के लिए सब उसमें जनता को बहुत भलाई दी गुजरात में जो चुनाव होने वाले हैं उसमें बीजेपी सरकारी आएगी है, उसके कई कारण हैं, क्योंकि हमारे जो पुपेंदर सिंग जी हैं, उन्होंने विकास के बहुत से काम वहाँ पर किया हैं, जैसे सब्हें सफाई अभ्यान, सच्छता हर जगे नजर आएगी, जहां रहेगी साफ सफाई, वहीं होगी, सारे काम, हम गुजरात में भी एक विकास, मॉडल के रूप में किये जा रहे हैं। जबूती दिलाई है उसके आधार पर वहां पुनहां जो भाजपा की सरकार बनने की पूरी पूरी उमीद जता ही जा रही है और भाजपा की सरकार बनेगी